क्या करूं मैं, क्या करूं मैं?
शांत हो जाइए महाराज।
कैसे शांत हो जाऊं बानासुर? दो बालकों ने मेरे सारे राक्षसों को पराजित कर दिया है और और आज तो मुझे चेतावनी भी दी है। समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं।
<laughs> एक वीर योद्धा है महाराज, उसका नाम काली है। मैंने सुना है कि वो विष्णु का शत्रु है। वो हमारी मदद अवश्य करेगा।
आज तो हमने उन राक्षसों को ठिकाने लगा दिया, लेकिन कंस मामा रुकने वाले नहीं हैं।
बलदाऊ, आप चिंता बहुत करते हैं, जब वो भेजेंगे तब देख लेंगे। अब आप सो जाइए।
हे महान काली, कंस का सादर प्रणाम स्वीकार कीजिए।
<laughs> आओ मित्र कंस, मैं जानता हूं तुम यहां क्यों आए हो।
तो क्या आप मेरी मदद करेंगे?
मेरा एक ही मकसद है, विष्णु का विनाश।
बहुत अच्छे, मैं भी यही चाहता हूं।
बस एक ही दुविधा है।
दुविधा?
जब तक कलयुग नहीं आता मेरी शक्तियां पृथ्वीलोक पर असर नहीं करेंगी। हाँ, अगर पृथ्वीलोक पर राहु काल पैदा हो तो ही मैं krishna को कुचल सकता हूं।
और इस राहु काल को पैदा करने के लिए मुझे क्या करना होगा?
बृहस्पति और शुक्र को साथ लाना होगा, लेकिन ये कोई आसान कार्य नहीं है। दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं।
आप बस krishna का वध करने की तैयारी कीजिए।
<laughs>
राहु काल की तैयारी हो गई है। मैं दोनों को बहलाकर मथुरा ले आया हूं और दोनों एक दूसरे के बारे में जानते भी नहीं हैं।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मेरे मित्र। अब krishna को कोई नहीं बचा सकता, कोई नहीं। <laughs>
वृंदावन में तो सब ठीक है ना?
हम्म, धीरे धीरे तो सब कुछ पहले जैसा हो ही जाएगा।
krishna, तेरा अंतिम समय आ गया है।
मुझसे मिलने के लिए इतने उतावले क्यों हो रहे हो?
नादान बालक, तू जानता नहीं किससे बात कर रहा है।
बातें तो तुम कर रहे हो, हम तो यहाँ युद्ध करने आए हैं।
कान्हा, ये क्या हो रहा है?
बलदाऊ, रुक जाइए। यदि इसके शरीर से कुछ भी अलग हुआ तो और राक्षस उत्पन्न हो जाएंगे।
किंतु शस्त्र रहित इनका वध करेंगे कैसे?
हम्म, अब हमारे सामने एक ही रास्ता है।
नारायण नारायण। मुझे पता है आप दोनों की दुविधा क्या है। प्रभु, ये कलयुग का राक्षस है।
मुनिवर, हमें ये बताएं कि इसे हराया कैसे जा सकता है?
उदास ना हो प्रभु, कलि का भले ही वध नहीं हो सकता, किंतु उसे कमजोर अवश्य किया जा सकता है।
मुनिवर, कृपा करके हमें बताइए कि ये कैसे होगा।
प्रभु, कलि की शक्तियां राहु काल से जुड़ी हैं। उसकी समाप्ति पर उसकी शक्तियां भी चली जाएंगी, और वो तब होगा जब सूर्य की किरणें फिर से वृंदावन पर पड़ेंगी।
मेरी शक्तियां।
ऋषिवर, हमारे भविष्य के बारे में हमें कुछ बताओ।
महाराज उग्र, आने वाले दिन आपके लिए शुभ नहीं। आपको
सैनिकों, ले जाओ इस ऋषि को और गिन गिन कर सौ कोड़े लगवाओ।
दुष्ट पापी, वो दिन भी अब दूर नहीं जब तेरे कर्मों का हिसाब होगा।
उसका भी उपाय है मेरे पास।
ऐसा कैसे संभव है?
देव चित्रगुप्त,
आपकी चिंता और हमें यहाँ बुलाने का कारण कृपया आप हमें बताएं।
आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि किसी एक भी जीव का प्रलेख ना मिले। महाराज उग्र का समय पूरा होने जा रहा है तो उनका प्रलेख गायब है। हमें इसमें कोई संदेह नहीं है कि किसी मायावी शक्ति की सहायता से स्वयं उसी ने ये कार्य किया है। उस प्रलेख को वापस कैसे पाया जाए?
हम तुरंत ही पृथ्वी लोक जाकर इस कार्य में जुट जाते हैं। हमें आज्ञा दीजिए देव। देव चित्रगुप्त के अनुसार महाराज उग्र अपने महल से दूर इस किले में आ बसे हैं,
परंतु सभी ओर कड़ा पहरा है।
आकाश में तो कोई पहरा नहीं।
मत मारो मुझे।
तुम्हें यहाँ किसने कैद किया?
उस दुष्ट ने जिसकी मैंने इतनी सहायता की।
तो देव चित्रगुप्त के कक्ष में अदृश्य होकर तुम घुसे।
हाँ,
प्रलेख का तुमने क्या किया?
उसे लेकर वापस महाराज उग्र के पास पहुंचा।
मेरे पापों का हिसाब ही नहीं है। कोई देव मुझे नर्क भेज ही नहीं सकता। ये प्रलेख तो तुमने मुझे ला दिया, परंतु अब इसे नष्ट करने में तुम्हें मेरी सहायता करनी होगी।
वो कौन सा मुश्किल काम है? हाँ?
हाँ? सदा के लिए धरती में गाड़ देते हैं।
महाराज, अब क्या करें?
हमारे पास इससे भी अच्छा और सुरक्षित उपाय है।
अपने वचनानुसार पुरस्कार देने की जगह महाराज ने मुझे यहाँ कैद कर दिया, जिससे उनका रहस्य कभी कोई न जान पाए।
कौन हो तुम जो इस प्रकार बिना आज्ञा हमारे कक्ष में घुस आए हो?
हाँ, उसी प्रकार जिस प्रकार तुम्हारा दूत बिना आज्ञा चित्रगुप्त देव के कक्ष में घुस गया था।
आइए महाराज उग्र, यमदेव आपको अपने साथ नर्क ले जाने के लिए बहुत उत्सुकता से आपका इंतजार कर रहे हैं।
और इस तरह समाप्त हुआ Krishna और Balram का एक और पराक्रम।
Krishna और Balram करते बड़े बड़े जो काम, जग में बहुत बड़े दो नाम, Krishna और Balram. करते बड़े बड़े जो काम, जग में बहुत बड़े दो नाम, Krishna और Balram. सबके ऊपर पड़ते भारी, दोनों वीर बड़े धारी। Krishna Balram, Krishna Balram, Braj में रास रचाते हैं, सबको बहुत सताते हैं। Krishna Balram, Krishna Balram, करते बड़े बड़े जो काम, जग में बहुत बड़े दो नाम, Krishna और बलराम। साथ साथ दाऊ के रहते मुरलीधर और घनश्याम, Krishna और बलराम, Krishna और बलराम।